ये देर का हमको दुख नहीं है, थोड़ा सा अनुभव हुआ कि श्रद्धा में कितनी शक्ति होती है। Prashnopanishad शुरू कर रहे हैं, कठोपनिषद समाप्त हुआ। पहले ऋषि लोग ज्ञान के लिए कितने परेशान होते थे, कठिनता से कोई महापुरुष मिलता था और जंगलों में घूमा करते थे। तो एक बार की बात है, छह बड़े-बड़े ऋषि इकट्ठे हुए। भरद्वाज का पुत्र सुकेश, शिबी का पुत्र सत्यकाम, गर्ग गोत्र में सौत्राय सौर्यायणी ऋषि, विदर्भ निवासी निवासी भार्गव ऋषि, कबंध ऋषि का प्रपौत्र कबंधी, कात्यायन, ये सब परब्रह्म की खोज में निकले। परब्रह्म का खोज अन्वेषण, इससे पता पड़ता है कि हमारे यहाँ के ऋषियों में कितनी जिज्ञासा थी। जंगलों में घूमा करते थे, कोई उपदेश देने वाला अच्छा महापुरुष मिल जाए। समित पाणयः हैते ब्रह्मपरा ब्रह्मनिष्ठा परम ब्रह्मान्वेषमाणा समित पाणया भगवंतम पिप्पलादम उपसन्ना।
ब्रह्म की खोज करते हुए जैसे मनुष्य नौकरी की तलाश करता है, आजकल भोगों की तलाश करता है, वैसे बड़े-बड़े ऋषि ब्रह्म पर ब्रह्मनिष्ठ थे और ब्रह्मान्वेष माना कि ब्रह्म का साक्षात्कार कोई करा दे। ये छह ऋषि ब्रह्मनिष्ठ थे, ब्रह्म पर थे, साधारण महात्मा नहीं थे। इनको हाथ में समित पाणयः भेंट लेके जाना चाहते, जाया करते थे। समिधा लकड़ी लेकर के यज्ञ जहाँ होता है, सूखी लकड़ियाँ मिल गईं तो बहुत बड़ा धन मिल गया। हर समय ऋषि लोग यज्ञ करते थे, तो उनकी सबसे बड़ी भेंट थी समिधा। सूखी सूखी लकड़ियाँ तुरंत अग्नि पकड़ लेती हैं, यज्ञ शुरू हो जाता है। तो ऋषियों की सबसे बड़ी भेंट थी समिधा, क्योंकि शाकल्य गोधन की कमी थी नहीं थी, वो तो बहुत है आश्रमों में। समिधा सूखी लकड़ियां वो एक बहुत बड़ी भेंट मानी जाती थी। समित पाणया छह ऋषियों ने समिधा हाथ में लिया, खाली कोई नहीं गया। ये भेंट की प्रथा ये श्रद्धा दिखाती है। कहीं भी जाओ खाली हाथ न जाओ, कुछ नहीं है तो सेवा करो जा करके। बुहारी लगाने लग गए आश्रम में या और कुछ, जैसे नामदेव जी थे, नामदेव जी के आश्रम में जनाबाई सबसे गरीब थी, वो आश्रम की सेवा करती थी। बुढ़िया थी लेकिन कंडा थापती थी और भोजन बनाती थी सबकी, आटा पीसती थी। पुराने ज़माने में चक्की नहीं थी, जाता कहते हैं हाथ से जो आटा पीसा जाता है।
तो वो अकेली नामदेव जी के यहाँ रोज सैकड़ों महात्मा आते थे। जहाँ Satsang होता है वहाँ भक्त आते हैं। वो अकेली सारी सेवा करती थी आटा पीसने की, अकेली। अब बहुत बुढ़ी थी। तो नामदेव जी की सबसे बड़ी पुरानी और प्रिय शिष्या थी। श्री कृष्ण विठलनाथ में इतने प्रसन्न भये कि वो पीसती थी, नाम उनका होता था, पीसते थे श्री कृष्ण, उनको पता नहीं पड़ता था। वो गाती रहती थी, जैसे गोपियों का जीवन है, हर काम करते समय कृष्ण गुण गाना, या दोहने वहनने मथनोपलेप प्रेंखिंक नार्भरुदितो क्षण मार्जनादौ गायन्ति चैनम अनुरक्त धियोश्रुकंठ्यो धन्या व्रजस्त्री उरुक्रम चित्तयाना। हर काम में अवहन कहते हैं धान कूटना। आज तो बना बनाए चावल ले आओ बाजार में, पहले चावल नहीं मिलते थे, धान मिलता था। धान को कूटो, चावल निकालो। मथन दही चलाना, उपलेप चौका लगाना, घर पे मिट्टी, कच्चे घरों पे मिट्टी चढ़ाना, ये सब काम करती हुई मार्जन आदौ, पानी भरना, बुहारी लगाना, गृहस्थी के सारे काम, प्रेंग खेंग पलना झुलाना, बच्चा खिलाने के लिए टाइम नहीं है तो पालने में बच्चे को डाल दिया, धक्का मार दिया, झूल रहा है। प्रेंग खन कह रहे हैं। प्रेंग खन माने यहाँ पालना क्यों झुलाया गया? रईसी नहीं थी braj गोपियां, उनको समय नहीं रहता था, काम इतना था, काम सबसे ज्यादा करती थी और सबसे ज्यादा भजन करती थी, गाती रहती थी।
इसको सच्चा कर्मयोग कहते हैं। आदौ मार्जन आदौ, आदौ माने पानी भरना, yamuna जल लाना। आदौ शब्द लगा दिया माने और से बहुत से काम जो थे गृहस्थ के। इतना काम आज कोई भी स्त्री नहीं कर सकती है। पिसा भया आटा लाओ बाजार से, हर काम बाजार में तैयार मिलता है। उस जमाने में जबकि कुछ नहीं, चावल तक नहीं मिलते हैं, आटा तक नहीं मिलता है। इन श्लोकों को पता पढ़ने से पता पड़ता है कि कितना काम था उस जमाने में। मट्टी घर में चारों ओर से चढ़ाना, कच्चे मकान होते थे, हमने देखा है पहले यहाँ चिकसोरी में खदान में से मट्टी लाती थी, <coughs> दब जाती थी, <coughs> मट्टी गिर पड़ी, फिर इसको भिजोना, फिर गोबर मिलाना, फिर सीढ़ी नसेनी ला करके एक आदमी पकड़े तो मिट्टी चढ़ाना, ये सब हम देखते थे यहाँ कि कितना काम था। आज के ज़माने में कोई काम ही नहीं है, सब सीमेंटेड मकान है। और मिट्टी चढ़ाना, गोबर लाना, गोबरोटी बनाना, दो दिन पहले से मिट्टी भिगो दी गई, और फिर भी लोग भजन नहीं करते हैं। भजन होता है मन से, मन के लगन से। इतने काम करते हुए भी गायंती हर समय गाती रहती थी। अनुरक्त धियो श्रुकंठ्यो, बोले ब्रह्मा शंकर की पूज बन गई। धन्या ब्रजस्त्रिय, braj की गोपियां धन्य हैं जिनका उरुक्रम भगवान में चित्त लगा हुआ है। तो आज का मनुष्य क्या भजन करेगा?
आज का मनुष्य क्या कर्मयोग करेगा? ब्रह्मा शंकर भी जिनकी पूजा करते थे, क्यों करते थे? आज का साधु क्या भजन कर सकता है? भंडारे में बना बनाया प्रसाद पा लिया, संत भगवान है ये। बड़े बड़े महर्षि गोपियों के चरण रज चाहते थे, क्यों चाहते थे? इतना कर्म करने पर भी उनका मन भगवान में रहता था। इसलिए गोपियों के वास्तविक स्वरूप को जानना ही कठिन है। लिखा है, जगह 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 ग्रंथों में लिखा है, पढ़ के आश्चर्य आता है। जैसे इस श्लोक की हमने व्याख्या किया, मार्जन आदौ, बुहारी लगाना आदि, मतलब और बहुत से काम, बछड़ा बांधना, गैया बांधना, गोबर थापना आदि, माने जाने कितने काम हैं जो अभी नहीं गिनाए गए हैं। और इन कामों को करके भी भगवान में मन रहना, गा रही हैं बस हर समय। तो ये सब बातें बताती हैं कि आज का मनुष्य भजन कर नहीं सकता, इतने काम ही नहीं हैं। इतने काम करके और भगवान में मन लगाना, ये हमने सुना ही नहीं आज तक। वैसे हम भाषण कर रहे हैं, लेकिन हमने भी ऐसी व्याख्याएं सुना नहीं, इतनी विस्तृत व्याख्याएं, दिमाग ही नहीं लोग चल सकता इतनी दूर तक, इतने काम हैं, सोच ही नहीं सकता आज का मनुष्य। तो जनाबाई अकेली सब जितने भी साधु आवें सबका आटा पीसती थी, अकेली सबके कपड़ों को धोती थी, अकेली पानी भर के लाती थी। तो कैसे श्री कृष्ण गोपियों के दास बनते थे? क्योंकि उनके, उनके काम को देख करके, उनके मन को, उनकी लगन को देख करके।
दास्यम गोकुल कामिनी शुकुर से दासता करती थी। भागवत में भी लिखा है, बिभर्ति कुचिताज्ञप्त पीठिकोन्मान पादुकम। गोपियों की दासता श्री कृष्ण करते थे। कहीं पीड़ा ला रहे हैं, कहीं बटखरा, कहीं पनैया सिर पर रख के ला रहे हैं। गोपियों की दासता भगवान सदा करते रहे। सैकड़ों प्रमाण है इसके। तासामति विहारेण श्रांता नाम बदनानी सह, रास पंचाध्यायी सदा सेवा किया है। भगवान ने देखा गोपियां बहुत श्रमित हो गई हैं। प्रमृजत करुणा प्रेमणा संत में नांग पाणिना, उनके अंगों को पोंछने लग गए थे अपने पीतांबर से, पंखा करने लग गए। आचार्य लिखो, लिखा है कि एक सेवा से मतलब अनेक सेवाएं समझ लेनी चाहिए। वस्त्र पहनाने लग गए, आभूषण पहनाने लग गए। श्रांता नाम बदनानी सह प्रामृजत करुणा प्रेमणा संत में अंग पाणिना, अपने हाथों से सारी गांव गोपियों की सेवा करते थे, अपने आप ही करते थे श्री कृष्ण। क्यों करते थे प्रेमणा? उनके प्रेम को देख करके। रास पंचाध्यायी तैंतीस बटे इक्कीस, दस, दस सही तैंतीस बटे इक्कीस। श्रांता नाम थक गई हैं तो थक गई हैं, पसीना पूछ रहे हैं, पंखा कर रहे हैं। तो ये सब भगवान सदा करता है। भगवान, हम लोग जीव हैं, एक पैसा करते हैं तो भगवान साठ पैसा करता है। जो तू धावे एक पग तो मैं धाऊं साठ, जो तू कर्रो काठ तो मैं लोहे की लाठ। भगवान जीव एक कदम चलता है तो भगवान साठ कदम चलते हैं।
कितनी सेवा भागवत में लिखा है भगवान करते थे। छोटी छोटी सेवा, बिभर्ति क्वचित आज्ञप्तः पीठकोन्मान पादुकम, छोटी छोटी चीज उठा के दे रहे हैं, बैठने के पीढ़ा और पादुका पहनने के लिए gopi खड़ी भई दौड़ करके पहले से पादुका रख दिया। उन्मान तराजू बटखरा और सब समझ लेना चाहिए उसको मथने की जरूरत है, दौड़ के मथानी रखे आए, मलरिया रखे आए। ये सब श्रीमद् भागवत में लिखा है। भगवान कितना सेवा करता है ये श्रीमद् शुकदेव जी ने लिखा है। तो इसीलिए भक्तमाल की कथाएं सही हैं। जनाबाई आटा पीसती थी, गाती रहती थी आंख बंद करके। ऐसे एक बुढ़िया थी, हमने बचपन में देखा, उसको भी लोग जना कहते थे, नाम उसका था ज्ञानी बाई। उसकी आदत थी कि जहां बैठती थी गाती रहती थी। कोई बात करता था उसके पास तो रोक देती थी, गोपाल बोलो, गोपाल बात नहीं करो, गोपाल गोपाल गोपाल, और कीर्तन करने लग जाती थी। उसके पास बैठने वाले सब घबराते थे कि कोई अगर बात किया तो ये ज्ञानी जनाबाई हटा देगी। प्रेम से हाथ जोड़ करके हटा देती थी। उसके पास बैठ करके कोई आदमी फालतू बातें कर ही नहीं सकता था। ऐसी स्त्रियां हमने देखी हैं। तो वो श्री कृष्ण स्वयं एक रूप से अदृश्य रूप से बैठ जाते थे उसका गान सुनने के लिए और चाकी चलाते थे। उसने आटा डाल, वो नाच डाला, सब पिस गया। देखा आंख खोल करके पिस गया सब। वो नाच डालती थी, बस पीसते भगवान थे।
ये अभी की बात है, द्वापर की नहीं बात है। द्वापर में तो गोपियों की सेवा करते थे, हमने बहुत से प्रमाण दिए। और सुखदेव जी ने देखा है, सब सही घटनाएं हैं। वैसे ही भगवान यहाँ भी भक्तमाल में आता है, भक्तों की सेवा करते थे, मलमूत्र तक धोए हैं भगवान ने। माधवदास आदि की संग्रहणी में अनेक कथाएं हैं। तो हमने इसलिए कहा कि प्राचीन काल में ऋषि लोग जाते थे समिधा लेकर के, समित पाणयः भगवंतम पिप्पलादम उपपन्नाः, महापुरुष के पास जा रहे हैं। आज का जीव भूख लेके जाता है अपनी अहंता को, महाराज हमारे आदर करें। एक उदाहरण दे रहे हैं, एक व्यक्ति आए, बोले महाराज मैं उस जगत guru से मिलना था, शंकराचार्य से मिला, उन्होंने तुरंत कमरा खोलवा दिया हमको और सबसे पहले हमसे बात किया। ये सब शब्द क्या है कि शंकराचार्य तक हमारा सम्मान करता है, तो भूख दिखाता है आदमी कि हम सम्मान के इतने भूखे हैं। अरे तुम जाते हो संत समागम के लिए, संत मिलन को चाहिए, तज माया अभिमान पग पग पर होत है, कोटि यज्ञ समान, करोड़ों यज्ञ समान फल होता है। किसी संत से मिलने जा रहे हैं और अभिमान छोड़ करके जा रहे हैं। तो कहीं भी सेवा जब जाए तो सेवा के रूप में लकड़ी ले जाए, लकड़ी नहीं सही तो शरीर से सेवा किया, बुहारी लगाने लग गए, कमरा उसका झाड़ने लग गए। सच्ची भक्ति ये है, ये उपनिषदों से शिक्षा मिलती है। खाली हाथ नहीं गए। ब्रह्मपरा ब्रह्मनिष्ठा साधारण ऋषि नहीं है, ब्रह्मनिष्ठ ऋषि हैं। और फिर ब्रह्मान्वेषमाणा, ब्रह्मनिष्ठ होकर के ब्रह्म को खोज रहे हैं। इसके माने क्या? उनकी निष्ठा ऐसी है कि सिवाय ब्रह्म के भगवत चर्चा के और कोई काम ही नहीं उनके पास। उसी के नाम भक्त है। ब्रह्म पर हैं और ब्रह्मनिष्ठ हैं और ब्रह्म को ढूंढ रहे हैं। ऐसा नहीं कि रिटायरमेंट हो गया, बहुत भजन किया महाराज ने, अब तो बुढ़ापे में रिटायरमेंट है। इसमें रिटायरमेंट नहीं है इस मार्ग में। और बोले पिप्पलाद के पास गए, तत्सर्वम वक्ष्यति थी, ये हमको बहुत उपदेश देंगे। तह समित पाणयो, समिधा लेकर के फिर उसके बाद दंडवत करने गए। कहीं जाओ, सेवा पहले, उसके बाद शुश्रूषो श्रद्धानस्य, भागवत में पहले स्कंद में दूसरे अध्याय में लिखा है, शुश्रूषो श्रद्धानस्य वासुदेव कथा रुचि स्यान महत सेव्या विप्रा पुण्य तीर्थ निषेवणात्। ये बात उपनिषदों की जो मर्यादा है वैदिक काल की, वो भागवत में भी लिखी है। शुश्रूषो, सेवा की इच्छा वाला और श्रद्धा वाला, महत सेवा, वो महापुरुषों की सेवा कर सकता है। और जो खुद ही अपनी अहंता का भूखा है वो तो अपनी तारीफ करेगा, श्रेवा फेवा कुछ नहीं कर सकता। शुश्रूषो श्रद्धानस्य वासुदेव कथा रुचि स्यान महत सेवा विप्रा पुण्य तीर्थ निषेवणात्। पुण्य तीर्थ मने भगवत धाम में संत रहते हैं, वहां गए तो पहले ही सेवा को सोचो। श्रद्धा का ये लक्षण है। और सेवा नहीं कर रहा है, बैठे बैठे सोचता है खा लें, बैठे बैठे सब काम कर लें, तो वो श्रद्धा वाला नहीं है। तो समित पाणे यहाँ ये पहले शब्द आता है कि आश्रम में गए हैं तो बैठ के रोटी खाने के लिए नहीं गए हैं।
समित सेवा के लिए समिधा ले गए हैं। किसी आश्रम में गए, पंगत हो रही है, परोसने लग गए या बिस्तर बिछाने लग गए बैठने का, खाली खड़े नहीं रहो। ये एक कलंक है श्रद्धा पर। समित पाणया भगवंत पिप्पलादम, भगवान पिप्पलाद से उन्होंने प्रश्न किया बैठ करके। ऋषि ने भी तुरंत उत्तर नहीं दिया। तान स ऋषि रुवाच, ऋषि बोले कि तुम लोग कैसे आए हो? बोले हम लोग ब्रह्म को जानने के लिए आए हैं, ब्रह्म दर्शन हो जाए, ब्रह्म अनुभव हो जाए। वे बोले ठीक है, अभी हम नहीं बोलेंगे। तपसा ब्रह्मचर्येण श्रद्धया संवत्सरम संवत्स्यथ, एक साल तक तुम लोग यहाँ हमारे आश्रम में तपस्या, ब्रह्मचर्य और श्रद्धा के साथ रहो, उसके बाद प्रश्न करना, तब हम तुमसे बात करेंगे। एक साल तक उन्होंने वो रहे और ऐसी श्रद्धा के साथ सेवा किया कि पास हो गए। और एक साल बाद बोले, अब बोलो तुम्हारा प्रश्न क्या है? अथ कबंधी कात्यायन उपेत्य पप्रच्छ भगवन कुतो ह व इमाः प्रजाः प्रजायन्ते। ये पहला प्रश्न किया है कि भगवान ये सारा संसार किससे पैदा हुआ है? ये पहला प्रश्न है। जय श्री राधे। इसका उत्तर।